जय मसीह की गुड मॉर्निंग। आज सुबह प्रभु का वचन हमारे लिए विलाप गीत की पुस्तक अध्याय एक आयत चौदह। Lamentations chapter one verse fourteen आपके लिए पढ़ना चाहती हूँ। उसने जुए की रस्सियों के समान मेरे अपराधों को अपने हाथ से कसा है। उसने उन्हें बटकर मेरी गर्दन पर चढ़ाया और मेरा बल घटा दिया है। जिनका मैं सामना भी नहीं कर सकती, उन्हीं के वश में यहोवा ने मुझे कर दिया है। विलाप गीत की पुस्तक यिर्मयाह भविष्यवक्ता के द्वारा लिखा गया है। यिर्मयाह भविष्यवक्ता को द वीपिंग प्रॉफिट या रोने वाला भविष्यवक्ता, विलाप करने वाला भविष्यवक्ता के नाम से हम जानते हैं। यिर्मयाह क्यों रोता था? क्योंकि यिर्मयाह प्रभु के लोगों को परमेश्वर का वचन सुनाता था कि तुम लोग पाप में जी रहे हैं, दुष्टता में जी रहे हैं, तुमको अपना पाप छोड़कर प्रभु के पास वापस आना है, नहीं तो प्रभु का क्रोध तुम पर आएगा। ये सारी बातें यिर्मयाह लोगों को सुनाता था, लेकिन यहूदी लोग प्रभु का वचन सुनने तैयार नहीं थे। वो लोग पाप में ही जी रहे थे और हम जानते हैं प्रभु का दंड उन पर उतरा। नबूकदनेस्सर राजा जो बेबीलोन का राजा है, वो यरूशलेम पर हमला करता है, वो मंदिर को तोड़ता है और वहां का सोना चांदी और साथ में लोगों को कैदी बनाकर लेकर जाता है। मेरे प्रियो, अब यरूशलेम का दशा बहुत बुरा है और इतना संदर्भ जानने के बाद आज की आयत में हम लोग आएंगे जहां पर हम पढ़े, उसने जुए की रस्सियों के समान मेरे अपराधों को अपने हाथ से कसा है, उसने उन्हें बटकर मेरी गर्दन पर चढ़ाया और मेरा बल घटा दिया है। यिर्मयाह भविष्यवक्ता यरूशलेम शहर के बारे में बात कर रहा है। पहला अध्याय आठवीं आयत में हमने पढ़ा, यरूशलेम ने बड़ा पाप किया है इसलिए वो अशुद्ध स्त्री सी हो गई है। यरूशलेम का पाप बहुत बढ़ चुका है और अब चौदहवीं आयत में हम लोग पढ़ रहे हैं कि इनकी अपराध इतना बढ़ चुका है कि परमेश्वर ने इनके अपराधों को एक साथ एक रस्सी के समान उसको बना दिया, उन रस्सियों को एक साथ कसकर एक जुआ बना दिया। अब वो जुआ को इनके कंधों पे रख दिया है और ये जुआ इनके कंधों पे आने के कारण वचन में लिखा है चौदहवीं आयत का दूसरा भाग में, और मेरा बल घटा दिया है। अब इनके पास बल ही नहीं है, ताकत ही नहीं है, कमजोर लोग हैं इन लोग। इन लोग दुश्मन के देश में गुलाम होके रह रहे, कुछ भी आजादी के साथ नहीं कर पा रहे हैं। फिर लिखा है, जिनका मैं सामना भी नहीं कर सकती उन्हीं के वश में यहोवा ने मुझे कर दिया है। यरूशलेम के लोग ऐसी परिस्थिति में फंस गए अपने अपराधों के कारण कि वो लोग चाहते हुए भी कुछ नहीं कर पा रहे, आगे बढ़ नहीं पा रहे, कुछ कर नहीं पा रहे हैं।
मेरे प्रियो, हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं प्रभु के लोग, परमेश्वर ने इनको अलग किया था, प्रभु ने अपना व्यवस्था इनको दिया था, लेकिन इन लोग पाप में जीना पसंद किया और उस कारण उन्हीं का पाप उनके लिए एक बंधन बन गया, एक जुआ बन गया और अब इनके पास बल नहीं है और वो लोग आगे जीवन को बढ़ा नहीं पा रहे हैं, वो लोग गुलाम होके रह रहे हैं। ये आयत आज हमको चेतावनी देना चाहिए। हम सब प्रभु यीशु मसीह पर विश्वास करने वाले लोग हैं। हम लोग कहते हैं कि हम विश्वास करते हैं, हम आराधना में जाते हैं, हम गीत गाते हैं, प्रचार करते हैं, बीमारों के लिए प्रार्थना करते हैं, सब कुछ हम करते हैं, लेकिन हमारे जीवन को हमें जांचना है, क्या कोई छिपी हुई पाप है हमारे अंदर? क्या जानबूझकर हम लोग कोई पाप करते हैं? हमें पता है हमारे जीवन के बारे में। कभी-कभी हम लोग कुछ-कुछ एरियाज में जय पाना चाहते हैं, लेकिन नहीं, हम लोग जय नहीं पाते, उसी पाप के अधीन होकर हम रहते हैं। उस पाप को हम छिपा देते हैं ताकि लोग उसको पहचान नहीं पाए। कितनी बार हम लोग अकेले में बैठकर गलत चित्रों को देखते हैं, उस पाप में हम फंस चुके हैं। कितनी बार हम लोग गलत शब्दों का प्रयोग करते हैं, व्यभिचार में हम फंस चुके हैं, झूठ बोलते हैं। हो सकता है हम लोग हर संडे जाकर आराधना करते हैं, लेकिन जब हम लोग कलीसिया से निकलते हैं, संसार में रहते हैं, तब हम पाप में डूबे हुए हैं। तो अगर हमारा जीवन ऐसा है तो हमें सावधान होना है, क्योंकि हमारे पाप से अगर हम लोग पश्चाताप कर कर उसमें से नहीं निकलेंगे तो वही पाप हमारे लिए एक जुआ के समान बन जाएगा, जो हमारे कंधे पर जब आ जाएगा हमारे पास बल नहीं होगा और हम लोग किसी भी परिस्थिति का सामना नहीं कर पाएंगे। हम चाहते हुए भी हम लोग आगे नहीं बढ़ पाएंगे। आप सोच रहे होंगे मैंने यहाँ पर इन्वेस्ट किया, मैंने ये ट्राई किया, यहाँ पर कोशिश किया, कुछ भी नहीं हो रहा है मेरे लिए, ये क्यों है? अगर ऐसे सोच रहे हैं और आपका जीवन ऐसी परिस्थिति में है, चेक कर लीजिए, क्या कोई छिपी हुई पाप है? कुछ प्रभु के खिलाफ बलवा कर रहे हैं क्या? वचन से दूर हटकर आप लोग जी रहे हैं क्या? मेरे प्रियो, सिर्फ संडे चर्च जाने से हम लोग पवित्र लोग नहीं बनते हैं, लेकिन हमारे जीवन के हर एक पल हमें वैसे जीना है जैसा परमेश्वर हमारे बारे में चाहता है। हमारे लिए सबसे बड़ी सौभाग्य यही है कि जब भी हम लोग अपराध करते हैं, पाप करते हैं, हम दौड़ कर प्र-, प्रभु के पास जा सकते हैं, प्रभु के पैरों के पास गिरकर हम बोल सकते हैं, प्रभु हमने गलत किया है, हमने पाप किया, आप हमें माफ कर दीजिए। और हमारा परमेश्वर दयालु, प्रेमी, अनुग्रहकारी परमेश्वर है जो हमारी गलतियों को हमको माफ कर देता है। मेरे प्रियो, प्रभु के वचन को अनसुनी नहीं करना, लेकिन हमारे पाप को छोड़कर प्रभु के पास आना है, प्रभु के वचन के अनुसार जीना है, तब हम खुलकर जी पाएंगे, आशीष के मार्ग में हम जी पाएंगे, प्रभु ने दिया हुआ आजादी को हम महसूस कर पाएंगे।
आइए हम लोग प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, आज का वचन के लिए मैं धन्यवाद करती हूँ। ये वचन सुनने वाले हर एक भाई और बहन, प्रभु इस समय जब अपने जीवन को जांचते हैं, प्रभु आप उनसे बात करना। अगर हमारे जीवन में ऐसे कोई पाप है, प्रभु आप हमसे बात करना ताकि उस पाप के ऊपर हम जय पाए। प्रभु इस समय पर अगर कोई भाई या बहन किसी भी पाप के साथ संघर्ष कर रहे हैं, तो प्रभु मैं प्रार्थना करती हूँ उस पाप से निकलने के लिए एक विशेष अनुग्रह आप उन पर देना कर कर मैं दुआ करती हूँ प्रभु जी। हर एक छिपी हुई पाप यीशु के नाम से हमारे जीवन से निकल जाए, बलवा करने वाला स्वभाव निकल जाए, आज्ञा नहीं मानने वाला स्वभाव निकल जाए कर कर मैं प्रार्थना करती हूँ। प्रभु हम आपके बच्चे हैं, आपके वचन के अनुसार हम चलना चाहते हैं, आप हमारी मदद करना प्रभु जी, पूरे दिल से आपके पीछे चलने के लिए आप मदद करना। आपने हमारी प्रार्थना सुन ली इसलिए धन्यवाद। आदर और महिमा आपको देते हुए यीशु के नाम से हम मांगते हैं, आमेन। गॉड ब्लेस यू ऑल. जय मसीह की।